भारत में डाइबिटीज रोग से पीडित लोगों की संख्या करीब सारे 6 करोड है और आने वाले 10 से 15 साल में इस रोग से पीडित लोगों की संख्या 10 करोड को पार कर सकती है डाइबिटीज से पीडित लोगों को काफी लंबे समय तक इलाज की जरूरत होती है इनके लिए घर बैठे ग्लुकोज की जाच कराना अब और भी सस्ता हो जाएगा देश के दो संस्थानों IIT मुंबई और बिट्स पिलानी के हैदराबाद केंपस ने ग्लुकोज की जाच के लिए ग्लुकोमीटर और स्ट्रिप्स विक्सित किये हैं स्वास्त मंत्री गुलाम नभी आजाद ने सुमवार को नई दिल्ली में इस किट को जारी किया ग्लुकोज की जाच के लिए अब तक हम विदेशों से आयातित ग्लुकोमीटर और स्ट्रिप्स पर निर्वर्थ है जिनकी कीमत काफी अधिक थी देश में ही विक्सित ग्लुकोमीटर 500-600 रुपिय में और स्ट्रिप्स महज 2-4 रुपिय में उपलब्द हो सकेंगे इस डिवाइस में ग्लुकोज भी मेजर होता है और पुरानी वैल्यूस भी स्टोर होती हैं तो आप अपना सीरियल रिकॉर्ड रख सकते हैं और आगे आकर हम इसको ऐसे भी एनेबल करने वाले हैं 2010 सही पाइलट प्रोजेक्ट के तौर पर ये योजना लागू है और कुछ महिने बाद इसे देश भर में लागू कर दिया जाएगा निशांत सौरब, डिडी निउस, दिल्ली